सारे बच्चे प्री मैस की बुक उपेंट करनेंगे सो लेट स्टार्ट पेज नमबर 85 बेटा हम लोग चैप्टर 5 में आज हम लोग पढ़ेंगे पेज नमबर 85 ओके चली सारे बच्चे देखेंगे एडिशन बिथ आउट रीग्रूपिंग कैसे आपको रीग्रूपिंग में हैट करना है स्टिप 1 बेटा यहां देखिए अरेंज दे नमबर इन टेंस एंड वन्स कॉलम पहले तो यहां पर देखिए 58 ओफॉर्टी वन नमबर दिया गया था इसको किस कॉलम में अरेंज करना वन्स एंड टेंस की कॉलम है means टेंस एंड वन्स की कॉलम में अरेंज किया गया है वन्स यह वन्स कॉलम होगे यह टेंस कॉलम का हो गया तो यह नमबर बेटा अरेंज किया गया है उसकी बाद क्या हुआ बेटा इस टिप 2 में add the numbers in the tens column यहां पर once column को add किया गया और यहां last tens column को add करके दिखाया गया है है ना बीटा तो सारे बच्चों को adding करना आता है ना मैंने पहले से भी आपको बताया है बट यहां पर बीटा regroup means add करना है addition without regrouping कैसी करेंगे बीटा यहां पर देखिए पहले तो बीटा number को arrange किया step 2 में once column को add किया second last में 10s column को add किया यहां पर देखिए example था यहां फर्स से हम लोग करेंगे add का following दिया गया है पहले हम लोग किस उन फान को start करेंगे once column को start करेंगे add करना okay तो three यहां पर दिया यहां पर one है तो three में अगर हम struct 1 कर देंगे बेटा कितना हो जाएगा? 4 हो जाएगा मैंने आपको lining वाला भी सिखाया है तो आप line भी करकर के आप add कर सकते हैं जिन बच्चों को नहीं आएगा और जिन बच्चों को आएगा वो सीधा add करेंगे तो 3, 1 बेटा क्या हो जाएगा? 4, 2 प्लस 3 क्या हो जाएगा? 5 यहाँ पर B वाला देखेंगे B वाले में भी ऐसे ही करना है बेटा पहले 1 को आट करेंगे फिर लास्ट 10 को आट करेंगे यहाँ पर 5 बेटा दिया गया है 4, 5 में अगर हम प्लस 4 को आट कर देते हैं बेटा कितना आजाएगा? 9 और लास्ट में 4 प्लस 2 कर देंगे बेटा कितना हो जाएगा? 6 4 प्लस 2 करेंगे बेटा 6 हो जाएगे हैं हापर 6 राइट कर देंगे एके? फिर सी वाला भी ऐसे ही होगा पहले 1's कॉलम को आट करेंगे फिर 10s column को करेंगे 7 plus 2 करेंगे बेटा कितना आ जाएगा 9 7, 8, 9 7 में अगर हमने 2 add कियाद बेटा कितना हो जाएगा 9 10s column में 3 plus 2 करेंगे बेटा कितना हो जाएगा 5 ओके ऐसे ही आपको बेटा सारा add करना है डी बाला भी ऐसे हैगा 1s column में 7 plus 1 करेंगे बेटा 8 हो जाएगा और 2 plus 3 करेंगे 5 हो जाएगा ओके बच्चों समझ भी आ रहा है यह वाला भी ऐसे ही बेटा करेंगे 3 plus 1 4 हो जाएगा 3 plus 1, 4, 7 में 2 को add किया क्या हो जाएगा बेटा 9 जिन बच्चों को नहीं आएगा वो सारे बच्चे लाइन भी करके add कर सकते हैं बेटा मैंने यह भी तरीका आपको बताया है जैसे बेटा यहाँ पर देखे 1s column में 9 plus 0 करेंगे बेटा क्या हो जाएगा 9 4 plus 3 करेंगे बेटा 7 हो जाएगा 3 plus 6 plus 3 करेंगे 9 3 plus 2 करेंगे 5 ऐसे ही आपको बेटा कम्प्लीट करना है सारा कर लेंगे सारे बच्चे ओके थैंक यू क्लास हैव अनाइस दे